नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit, स्वागत है आप सबका Defence Decode पे। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ अपडेट के बारे में। स्पेशली हम बात करेंगे रोल्स रॉयस के इंजन को लेके, जो कि gas turbine engine है, जिसको लेके वो प्लानिंग कर रहा है कि एयर इंडिया के टाइम पे वो इंडियन नेवी के लिए जो भी आने वाले शिप हैं उनको वो ऑफर करने वाले हैं अपना नया इंजन, जो कि एक फोर्थ जनरेशन का इंजन है। मतलब जो भी इंजन आज के दौर में ऑपरेट हो रहे हैं उनसे एक स्टेप आगे है कई मामलों में, चाहे वो पावर को लेके हो या फिर मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक को लेके हो। तो इस इंजन के बारे में हम बात करेंगे। इंजन का नाम एम टी थर्टी है, मरीन गैस टर्बाइन, बनाती है इसको रोल्स रॉयस। और ये जो ऑफरिंग की पॉसिबिलिटी है ये पॉसिबली भारत में एक जॉइंट वेंचर के थ्रू ऑफर किया जाएगा, जहाँ पे किसी भारतीय प्राइवेट कंपनी को ही साथ में लेके ये जो इंजन है वो यहीं पे मैन्युफैक्चर किए जाएंगे। और कुछ ऐसा ही जो स्टेटमेंट है वो रोल्स रॉयस की एशिया चीफ का है, जहाँ पे वो समझते हैं कि भारत जिस तरह से अपने आत्मनिर्भर कैंपेन को लेके सीरियस है, उसी को देखते हुए जो जॉइंट वेंचर की ऑफरिंग है वो प्रॉब्ली की जाएगी। ये जो एम टी थर्टी इंजन है ये ऑलरेडी प्रूवन इंजन है, जो कि कई सारे यू के, यू एस, इटली और फ्रांस के शिप में लगा हुआ है, जिसको लेकर हम आगे बात करेंगे। यहाँ पे इंजन की खासियत की बात करते हो तो जो मिनिमम पावर है वो पच्चीस मेगावाट की जनरेट करने में सक्षम है, जबकि जो पावर जनरेशन है वो हिट कर सकता है तैंतालीस मेगावाट को। यहाँ पे जो इंजन है वो काफ़ी साइलेंट है, मतलब उनको लेकर जो अकोस्टिक सिग्नेचर है वो काफ़ी कम है, जिसको लेकर आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी आने वाले टाइम में, जहाँ पे आप प्लान कर रहे हो कि जितना हो सके स्टेल्थ को लेके वो आप कैरी करो अपने नेवी में, तो वहाँ पे इस तरह के इंजन की जो रिक्वायरमेंट है वो आपको होगी। इंजन की खासियत के बारे में बात करते हो तो ज़्यादातर जो कंपोनेंट हैं वो मेटल प्रिंटिंग की हेल्प से बनाए गए हैं, जबकि इसी कैटेगरी में जो दूसरे इंजन हैं उसमें जितने कंपोनेंट लगते हैं उसके आधे कंपोनेंट लग के ये इंजन बने हुए हैं, जिसका डायरेक्ट मतलब ये होता है कि इस इंजन को मेंटेन करने में जो आपको टाइम लगने वाला है वो कम लगेगा, तो ओवरऑल जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो कम पड़ेगी, जो कि ये डायरेक्ट करता है कि जो लाइफ साइकिल कॉस्ट है वो भी कम आने वाली है। ये एक twin-spool इंजन है जो कि high-pressure ratio का इस्तेमाल करता है पावर जनरेशन के लिए, जबकि टर्बाइन को लेकर जो शाफ्ट है वो फ्री है, वो जुड़ा हुआ नहीं है। कहने का मतलब ये है कि वो इंडिपेंडेंट है। और सारे इस तरह के इंजन में आपको जो इशू है वो ये आता है कि जैसे जैसे आप उसको ऑपरेट करते हो एक पर्टिकुलर टाइम स्पैन के लिए, तो जो इंजन की पावर जनरेशन है वो कम होती है। उस चीज़ को यहाँ पे एलिमिनेट किया गया है इस इंजन में। इंजन की जो पावर जनरेशन है वो किसी भी कंडीशन में पच्चीस मेगावाट तक रहने वाली है, जो उसको आप ऊपर ले जा सकते हो तैंतालीस तक। तो यहाँ पे इसका मतलब ये हो गया कि जो पावर रिटेंशन है वो हंड्रेड परसेंट है, मतलब जितना वो प्रॉमिस कर रहे हैं पच्चीस मेगावाट की वो पूरी लाइफ स्पैन में रहेगी, जो कि और इंजन के साथ आपको देखने को नहीं मिलता है। अब ये एक फ्यूचरिस्टिक प्लेटफॉर्म है, तो इसको इस तरह से मॉडुलर रूप में बनाया गया है कि यहाँ पे जो अपग्रेड करने की पॉसिबिलिटी है आने वाले टाइम में, जो भी आपके नए शिप होंगे उनके लिए, इस इंजन को लेकर अगर प्लान कर रहे हो कि इवॉल्व करो तो वो चीज़ भी आप कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर जो सिस्टम है वो मॉडुलर है। इंजन को ऑपरेट करने के लिए जो पर्सनल की रिक्वायरमेंट है वो आपको कम पड़ेगी।
तो कहीं ना कहीं जो आपके मैन ओवर डेक हैं वो कम रहेंगे इस तरह के शिप पे जहाँ पे ये इंजन लगा हुआ है। इंजन के मेंटेनेंस को बढ़ाने के लिए जो हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम है वो इसमें दिया गया है, जो कि सेंसर के बेसिस पे ऑपरेट करता है। इस तरह के जो भी आपके इंजन होंगे वो आपको कंप्लीट जो इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन है वो देने में सक्षम होते हैं। जैसे कि आपके जुमवॉल्ट क्लास में लगे हुए हैं वहाँ पे भी यही इंजन लगा हुआ है। जो रॉयल नेवी का कैरियर है वहाँ पे भी इस तरह के दो इंजन लगाए गए हैं। इसी तरह से कोरियन शिप प्लस इटालियन जो हेलो कैरियर है वहाँ पे भी ये इंजन लगा हुआ है। जबकि कई सारे जापानीज और यू एस के दूसरे शिप में भी इस तरह के जो इंजन हैं वो लगाए गए हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसे गैस टर्बाइन इंजन को लेके भारत में जो काम है वो स्टार्ट किया गया था कावेरी के वेरिएंट को लेके, लेकिन वहाँ पे जो पावर प्रोडक्शन था वो लिमिटेड था। अगर यहाँ पे इस तरह के जॉइंट वेंचर को बढ़ावा दिया जाता है और कहीं ना कहीं उस जॉइंट वेंचर को लेके जो कंट्रोल है वो आपका रहता है ऑफरिंग में, तो मेरे ख्याल से वो एक प्रॉफिटेबल ऑप्शन हो सकता है, बशर्ते वहाँ पे जो कंट्रोल है अगर वो आपके रहते हैं तो, क्योंकि उस जेवी से आप काफ़ी कुछ सीख पाओगे, प्लस जो आपकी मैन पावर है वो भी वहाँ से एक्सपीरियंस प्राप्त करेगी। तो कहीं ना कहीं इस तरह के जो इंजन है वो आपके नेक्स्ट जनरेशन के जो भी शिप हैं उन पर लगाए जा सकते हैं और उनके स्टेल्थ और लीनर कॉन्फ़िगरेशन को लेके ये जो ऑप्शन है वो नेवी के लिए उभर सकता है। अब हम बात करते हैं एक और सिस्टम की जो कि रफाल को लेके है। तो यहाँ पे रफाल को लेके ऐसी इन्फॉर्मेशन है, हालांकि एक पिक्चर है जिसमें आपको भारतीय रफाल पे जो कि B S zero zero four था उस पर एक एम बी डी द्वारा बनाया गया जो स्कैल्प ई जी मिसाइल है वो देखने को मिला है, जो कि पायलन पे माउंट करके फ्लाई किया जा रहा था। और ये जो आपके स्कैल्प ई जी हैं इसको यू के में स्टॉर्म शैडो भी कहते हैं। तो यहाँ पे इसकी जो रेंज है वो पाँच सौ पचास किलोमीटर से ऊपर की है। ये एक स्टैंड ऑफ क्रूज मिसाइल है जो कि सबसोनिक स्पीड पर ट्रैवल करती है और इसमें जो स्टेल्थ की क्षमता है वो भी दी गई है, जो कि इसको हेल्प करती है एनिमी के रडार को इवेड करने में। इसमें जो विंग दिए गए हुए हैं वो इसको हेल्प करते हैं ग्लाइड करने में। तो यहाँ पे स्कैल्प ई जी को लेकर हम डिटेल में बात करेंगे। अब यहाँ पे इन्फॉर्मेशन ये है कि भारतीय रफाल्स पे इनका जो इंटीग्रेशन है वो कर दिया गया है, तो अभी इसको लेकर जो शॉर्टी है वो कंडक्ट की जा रही है। अगर स्कैल्प मिसाइल की सेल्फ लाइफ की बात करते हो तो वो बारह साल की है और उसको पैक करके रखते हो तो किसी कंटेनर में, मतलब हर मेडिकल कंटेनर में, तो वहाँ पे जो लाइफ है वो बारह साल की रहेगी। जैसे ही उसको आप माउंट करते हो कैरेज पे सॉर्टी के लिए, तो वहाँ पे जो उसकी लाइफ हो जाती है वो पंद्रह सौ से लेके दो हज़ार आवर्स के बीच में हो जाती है, जो कि ऑब्वियसली उसके वॉरहेड प्लस फ्यूल को लेके होती है। तो यहाँ पे भारतीय रफाल को लेकर इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि जो स्कैल्प ई जी हैं उनका जो इंटीग्रेशन है वो कर दिया गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।